दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके service wire में कहीं पे कट है, बीच में कटा हुआ है, तो आप उसे कैसे बदलवा सकते हैं। दोस्तों, पोल से हमारे meter में जो तार आता है उसे हम लोग service wire बोलते हैं। और अगर ये service wire आपका बहुत पुराना है या फिर बीच में कटा हुआ है तो इसे बदलवा लेना चाहिए, क्योंकि ये तार कटा हुआ होने पे आपके ऊपर bijli chori का शक जाता है कि हो सकता है आप वहाँ से meter बाईपास करके bijli chori करते हो। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि आप उस service wire को बदलवा लें, नया उस service wire को रिप्लेस करके नया तार लगवा लें, नहीं तो आपके ऊपर हमेशा चोरी का शक बना हुआ रहेगा और अगर कभी ऐसे में पकड़े जाते हैं तो आपके ऊपर फाइन भी हो सकता है। तो ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि आप अपना service wire चेंज करवा लें। तो आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे, ये service wire आप कैसे चेंज करवा सकते हैं, इसके लिए क्या क्या चार्जेज लगते हैं, कितना पैसा आपको पे करना पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, service wire चेंज करने के लिए आपको ऑफिस में एक एप्लीकेशन देना होगा कि आपको अपना service wire चेंज करवाना है और आपको ये भी लिखना होगा कि किस कारण से चेंज करवाना है। तो आप उसमें कुछ भी लिख सकते हैं कि आपका service wire ख़राब हो गया है या फिर आपका service wire में कहीं पे कट हो गया है या टूट गया है या फिर आपका meter ही शिफ्ट करना है। तो इस तरह के कोई भी कारण लिख के आप ये एप्लीकेशन दे सकते हैं कि आपको अपना service wire चेंज करना है। उसके बाद आपको एक कुछ फ़ीस जमा करना पड़ेगा, जो भी आपका चार्ज बनेगा उसके अकॉर्डिंग आपको एप्लीकेशन के बाद आपको कुछ पैसा जमा करना पड़ेगा, meter शिफ्ट करने का या फिर वायर चेंज करने का जो चार्ज होगा वो आपको पे करना पड़ेगा। ये चार्जेस इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपका Connection किस तरह का है, आपके घर में जो meter लगा है वो किस तरह का meter लगा हुआ है, यानी सिंगल फेज meter लगा हुआ है या थ्री फेज लगा हुआ है, आपका Connection एल टी Connection है कि एच टी Connection है। तो इन सभी चीज़ों पर डिपेंड करेगा कि आपका वायर चेंज करने का कॉस्ट कितना लगेगा। दोस्तों, ये चार्जेस हर राज्यों में अलग अलग हो सकता है, सभी जगह अलग अलग रेट हो सकता है, हर जगह अलग अलग थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। अगर हम लोग बिहार की बात करें तो ऐसे केस में आपको दो तरह के चार्जेस पे करने पड़ते हैं, पहला एप्लीकेशन फ़ी और दूसरा रीफिक्सिंग चार्ज। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि किस Connection के लिए आपको कितना चार्ज पे करना पड़ेगा अगर आप अपना service wire चेंज करवाते हैं। तो दोस्तों, अगर हम लोग एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो ये कैटेगरी वाइज अलग अलग होता है, किस कैटेगरी का आपका Connection है उसके ऊपर ये डिपेंड करेगा। जैसे अगर आपका कुटीर ज्योति का Connection है, केजे Connection है, तो आपको एप्लीकेशन फ़ी बीस रुपया लगेगा। एल टी सिंगल फेज कोई Connection है, जैसे डोमेस्टिक या कमर्शियल का अगर सिंगल फेज Connection है तो आपको एप्लीकेशन फ़ी पचहत्तर रुपया लगेगा। अगर थ्री फेज Connection है तो आपको एप्लीकेशन फ़ी दो सौ रुपया लगेगा। वैसे अगर एल टी का इंडस्ट्रियल Connection है, मतलब L T I S connection है, तो आपको एप्लीकेशन फ़ी तीन सौ रुपया लगेगा और अगर एच टी Connection है तो साढ़े सात सौ रुपया लगेगा। उसके अलावा इस पर आपको अठारह परसेंट जी एस टी भी देना पड़ेगा। दूसरा, अगर meter रिफिक्सिंग की बात करें तो आपको सिंगल फेज के केस में आपको रिफिक्सिंग चार्ज दो सौ रुपया है। थ्री फेज के Connection में जो भी थ्री फेज कमर्शियल और डोमेस्टिक Connection है वैसे में आपको चार सौ रुपया लगेगा। और जो L T C T meter होते हैं, जो सिटी वाले meter होते हैं, वैसे में आपका रिफिक्सिंग चार्ज पाँच सौ रुपया है। ट्राइवेक्टर meter वाले में छः सौ रुपये है। और एच टी Connection के केस में, एच टी meter के केस में ये आपका meter रिफिक्सिंग चार्ज बारह सौ रुपया है। अगर हम लोग सिंगल फेज डोमेस्टिक या कमर्शियल Connection का वायर चेंज करने का कॉस्ट निकालेंगे तो ऐसे में हमारा एप्लीकेशन फ़ी हो जाएगा पचहत्तर रुपया प्लस उसका जीएसटी, उसके बाद से रिफिक्सिंग चार्ज हो जाएगा दो सौ रुपया और उसका जीएसटी।
अगर आप इस दोनों को जोड़ देंगे तो हमारा टोटल कॉस्ट हो जाएगा तीन सौ चौबीस रुपये पचास पैसा और राउंड ऑफ कर देंगे तो तीन सौ पच्चीस रुपया, यानी कि हमारा सिंगल फेज में वायर चेंज करने का कॉस्ट आ जाएगा तीन सौ पच्चीस रुपया। ऐसे ही अगर थ्री फेज कमर्शियल या डोमेस्टिक Connection के लिए अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो ऐसे में हमारा एप्लीकेशन फ़ी हो जाएगा दो सौ रुपया और उस पर जीएसटी जोड़ लीजिए छत्तीस रुपया। उसके अलावा आपको रीफिक्सिंग चार्ज हो जाएगा चार सौ रुपया और उस पर जीएसटी बहत्तर रुपया। अगर इन दोनों को जोड़ देंगे तो आपका टोटल चार्ज हो जाएगा सात सौ आठ रुपया। यानी कि अगर आप अपना सिंगल फेज में वायर चेंज करवाना चाहते हैं, service wire चेंज करवाना चाहते हैं तो आपको तीन सौ पच्चीस रुपया देना पड़ेगा। और अगर थ्री फेज में अगर अपना वायर चेंज करवाना चाहते हैं तो उसमें आपको सात सौ आठ रुपया पे करना पड़ेगा। दोस्तों ये जो service wire चेंज करने का कॉस्ट है इसमें सिर्फ आपका service wire चेंज किया जाएगा, इसमें आपको service wire खुद से ही खरीदना होगा। ऐसा नहीं समझिए कि आपको service wire भी बिजली विभाग प्रोवाइड करेगा, ऐसा नहीं, आपको service wire अपना खरीद कराना पड़ेगा। वो सिर्फ आपका मीटर ओपन करेंगे और उसका सील तोड़ के आपका तार चेंज कर देंगे और फिर से वो सील कर देंगे। सिर्फ इसी का कॉस्ट है, तार आपको अपने से ही खरीदना पड़ता है। तो दोस्तों इस तरह से किसी भी Connection के लिए आप ये निकाल सकते हैं कि आपका service wire चेंज करने का कॉस्ट कितना आएगा। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तक नई नई वीडियोस लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।